नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rotavirus vaccine के बारे में। vaccine जो rotavirus के खिलाफ हमको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करे उसके बारे में बात करेंगे। इसके इस्तेमाल क्या होता है, कंपोनेंट्स क्या है, डोजेज शेड्यूल क्या होता है, एफिशिएंसी क्या है और इंडियन ब्रांड नेम क्या है, साइड इफेक्ट्स क्या है, सारे के सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको मिलेगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। Rotavirus vaccine की यूजेस क्या है, क्यों Rotavirus vaccine चाहिए। जैसा नाम है, ये vaccine हमें rotavirus के खिलाफ प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। rotavirus एक ऐसा वायरस है जो गैस्ट्रोएंटराइटिस कॉज करता है। गैस्ट्रोएंटराइटिस जो पेट की बीमारी, जनरली डायरिया, सेवियर डायरिया, जो जनरली इन्फेंट्स या फिर जस्ट जो जो बेबीज जो बर्थ होता है राइट आफ्टर बर्थ, उनमें ज़्यादातर केसेस में बच्चों में देखा जाता है। वहाँ पे Rotavirus गैस्ट्रोएंटराइटिस कॉज करता है, उससे मौत भी हो जाता है बच्चों की डिहाइड्रेशन के चलते। तो वहाँ पे Rotavirus vaccine बच्चों को प्रोटेक्ट करके रखेगा ये गैस्ट्रोएंटराइटिस से, इसीलिए rotavirus की vaccine जो है दिया जाता है। अब rotavirus की vaccine में कौन-कौन सी कंपोनेंट्स होता है, देखो यहाँ पे जो चीज़ स्टेबिलिटी प्रोवाइड करने की, जो स्टेबलाइजर वगैरह ये सारी चीज़ दिया जाए उसके बारे में बात नहीं करेंगे, मगर जो कंपोनेंट, जो मेजर कंपोनेंट यहाँ पे होता है वो होता है live attenuated form of rotavirus. Rotavirus का भी अलग-अलग स्ट्रेन है, एक ही स्ट्रेन नहीं होता है जो बीमारी फैलाता है, अलग-अलग स्ट्रेन होता है। तो rotavirus की अलग-अलग स्ट्रेन को लाइव, वो जिंदा रहता है मगर उसका एटेन्यूएट किया जाता है, मतलब वो बीमारी फैला नहीं सकता है, वो इम्यून रिस्पॉन्स जो प्रतिरक्षा सिस्टम बॉडी की उसको इंस्टिगेट कर, कर सकता है, ट्रिगर कर सकता है, जिससे कि इम्यूनिटी बने। तो उसी को लाइव एटेन्यूएटेड फॉर्मेट बोलते हैं। और लाइव एटेन्यूएटेड फॉर्मेट में यहाँ पे rotavirus की अलग-अलग स्ट्रेन को इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं rotavirus की vaccine की डोजेस के बारे में। डोज क्या होता है rotavirus की vaccine? और rotavirus की vaccine की डोज डिपेंड करता है ब्रांड के ऊपर, कौन से ब्रांड के vaccine हम इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। किसी किसी ब्रांड में दो ही डोज चाहिए, किसी ब्रांड में तीन डोज चाहिए। दो डोज जो है वो सिक्स वीक, छह हफ्ते, और उसके बाद टेंथ वीक, दस हफ्ते। सिक्स वीक और टेन वीक में डोजेस दिया जा सकता है, या फिर कहीं पे जहाँ पे तीन डोज चाहिए, six week, ten week and fourteen week, यहाँ पे इस हिसाब से डोजेज दिया जाता है। अब बात करते हैं ये Rotavirus के vaccine की एफिशिएंसी के बारे में। तो यहाँ पे देखो एक चीज़ यहाँ पे रहता है कि Rotavirus आता है ऐसे पानी से जहाँ पे पानी क्लियर ना हो, उस पानी को पीने से होता है। तो बच्चों में ज़्यादातर केसेस में जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है जहाँ पे पानी की सप्लाई ठीक नहीं होता है वहाँ पे इन्फेक्शन होने की चांसेस बढ़ता है। मगर जहाँ पे डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं जहाँ पे फिर भी ये rotavirus स्प्रेड हो सकता है, वहाँ पे रेगुलर वैक्सीनेशन चलने के बाद देखा गया है कि rotavirus vaccine से ये rotavirus मेडिएटेड गैस्ट्रोएंटराइटिस जो होता है वो होने की जो चांस है वो 85 से 90 परसेंट तक गिर जाता है। 85 टू 90 परसेंट तक चांस कम हो जाता है कि अगर कोई बच्चा उस पानी जो कंटामिनेटेड पानी है उससे एक्सपोज हो फिर भी ये इन्फेक्शन उनको ना हो। इसीलिए rotavirus की vaccine ले लेना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अदरवाइज टाइम हाथ में बहुत कम रहता है जब सीवियर डायरिया होता है और समझ में नहीं आता कि किस बीमारी के कारण डायरिया, टाइफॉइड के कारण या फिर सल्मोनेला के कारण या फिर कोई भी अदर फूडबोर्न पैथोजन के कारण पता नहीं चलता। यहाँ पे ये वायरस कॉज कर रहा है, तो उसको जानने के लिए इम्पॉर्टेंट ये रहता है कि वैक्सीनेशन हो जाए, क्योंकि 85 टू 95% का जो प्रोटेक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं rotavirus की vaccine की इंडियन ब्रांड नेम, भारतीय ब्रांड नेम क्या क्या है। देखो दो ही है, रोटावैक और रोटासील। रोटावैक जो आता है भारत बायोटेक बनाता है, रोटासील जो होता है सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया बनाता है। दोनों ही अलग अलग इंडियन मेड vaccine है, होम मेड vaccine है, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। अब बात करते हैं कि ये vaccine के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। देखो vaccine का जो साइड इफ़ेक्ट्स है वो काफ़ी हद तक बहुत सारे vaccine में सिमिलर आते हैं, जिसमें जिस जगह पे vaccine दिया जाता है, जैसे कि बीसीजी vaccine जहाँ पे दिया जाती है यहाँ पे, तो वहाँ पे दर्द होना, ठीक है, वैक्सीनेशन के बाद लाल होना, जलन जैसा फीलिंग होगा, कभी-कभी थोड़ा सूजन हो सकता है, उसके साथ साथ थोड़ा फीवर रह सकता है, बुखार, उसके साथ साथ जो ग्लैंड्स है वो ग्लैंड भी थोड़ा बहुत स्वेल्ड अप हो सकता है। ये सारे के सारे सिम्टम्स होते हैं किसी भी प्रकार की vaccine की जगह की side effect, overall related side effect. अगर कोई इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट हो, जिनमें जिनका इम्यून सिस्टम अच्छा नहीं हो, वहाँ पे जाके vaccine लेने के बाद हो सकता है अगर लाइव बैक्टीरिया है जो एटेन्यूएटेड फॉर्मेट में है या फिर वीकन फॉर्मेट में है, वो हो सकता है कि कुछ इन्फेक्शन फिर से कॉज करे, मगर वो भी बहुत रेयर इंस्टेंस में होता है। अदरवाइज रिएक्शन जहाँ पे दिया जाता है रिएक्शन वहाँ पे ही होता है, तो इंजेक्शन साइट की पेन, दर्द होना, लाल होना, ये सारी चीज़ ही रहता है। अपार्ट फ्रॉम that generally कुछ खास साइड इफेक्ट नहीं हो सकते, वहाँ पे थोड़ा स्कारिंग वगैरह हो बाद में, without that there is nothing else. आशा करते वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। vaccine रिलेटेड कोई भी वीडियो अगर आपको चाहिए, जानना है, तो यहाँ पे सीरीज ऑफ वीडियोस इस चैनल पे मौजूद है। आप सारे के सारे वीडियोस देखना, वहाँ से आपको पता चलेगा कि ये सारे वैक्सीनेशन प्रोसेस कैसे चलता है, इसका प्रोटोकॉल क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, सब कुछ यहाँ पे इस वीडियो सीरीज़ में मिलेगा। तो वीडियो सीरीज़ की हर एक वीडियो को फॉलो करना। ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और ज़रूर सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.